नमस्कार, BP Competition Academy में आप सबका स्वागत है, यह Academy आपके मद्प्रदिश की रिवा संभा के सीरी जले में बिस्तित है, इस Academy के माद्दम से आज हम आपको 1773 Regulating Act से संबन देत, कुछ प्रश्णों के बारे में डिस्कास करेंगे, तो उमीद है यह जो प्रश्ण हम डिस्कास यह आपको परिक्षक दिश्च से बहुत महत्पूर प्रश्ण होंगे, तो आप लोग पूरे प्रश्णों को ध्यान से देखें, और सभी के उतर पहले आप देने का प्रयाश करें, बाद में हम तो बताएंगे, ठीक है, तो आईए सुरू करते हैं पहला प्रश्ण, पहला टने, regulating act 177 दूसरा option, pits India act 1784, तीसरा option, चार्टा एक 1793 और चौथा option 1813 अब्लोग एंसर ढूंड चुके होगे, बिल्कुल आपने बिल्कुल सही answer दिया है, पहला इसका correct answer होगा, पहला इसका correct answer होगा, regulating act, पहला नमबर इसका correct answer होगा, क्वारत में जब इस्ट अंडिया कंपनी ब्रिटिस सरकार के निगराने में व्यापार करने आई थी तो इस कंपनी का सासन जो है हुए पशाई तरीके से चलाने के लिए कि और चाइव कि अस्विकार करने के लिए और तो राजनितिक अस्थुत हैं उनको स्विकार करने के लिए व्यापारिक धाचे को और विहतर तरीके से विस्तार करने के लिए यह सब्सक्राइब। कर दो सब्सक्राइब से कि इन लिए खिशित अधिनियम ने से किस अधिनयम के द्वारप में कलकत्ता में सर्वोट चनियाले करेश चार अधिन Lenya आपको देए गए हैं रेगुलेटिंग एक्ट 1773 पेट्स इंडिया एक्ट 1784 और चार्ट एक्ट 1793 बिल्कुल इसका राइट एंसर होगा 1773 क्या होगा 1773 आपका राइट एंसर होगा जिसमें एक मुख्य नायदीस बनाया गया और तीन अन्य नायदीसों के नेक्टे भी की गए जो अंग्रेजी कानून के अनुषार प्राइदा के मुकद्मों का निर्णय करते थे इस प्रकार जो इनका कारेश शेत्र था बंगाल भिहार और उडिसा था जिसे यह लोग 1765 में ही अपना लिया थे इस तरीके से आपका जो राइट एंसर होगा वो रेगुलेटिंग एक्ट होगा 1773 यह आपका सही एंसर होगा ठीक है चले अगले प्रश्ण पर हम लोग चलते हैं यह हमारा तीसरा प्रश्ण है निमनलखित में से किस ब्रेटिस अधनियम ने ब्रेटिस इस टेंडिया कंपनी को व्यापार का विश्यशादिकार दिया चार आपसं दिया गया है जो प्रश्ण है उसका सीधा सा कहना है कि ब्रेटिस अधनियम कौन सह सा ब्रेटिस अधनियम है जो ब्रेटिस इस टेंडिया कंपनी को व्यापार करने का विश्यशादिकार दिया है तो आपको यहां पर राइट एंसर बताने हैं चार इसका एंसर है एक रेगुलेटिंग एक्ट 1773 एक पीट सी एंडेट 1784 चार्ट एक 1793 और चार्ट एक ठारा सो तेरा तो इसका जो एंसर होगा राइट एंसर बिल्कुल 1793 जा राइट एंसर 1793 के तहट यह कहा गया कि जो इस्ट इंडिया कमपनी थी भारत में ब्यापार करने के लिए आई थी ठीक है वो अपना एक अधिकार जमाय रखने और अपने हस्तकस छेत्रों पर जो जो छेत्रों उसके पास हैं हस्तकस छेत्रों पर पूरी तरीके से शार्षन करने की छोड़ दे दी गए और यह कहा गया कि आप जिस तरीके से विचा हो आप व्यापार को अपने बढ़ा सकते हो यानि कमपनी को व्यापार का विशेशा दिकार दे दिया गया ठीक है इस तरीके से जो आपका तीसरा प्रश्न का एंसर होगा वो चार्ट एक 1793 होगा चले अगले प्रश्न है निमनलखित में से कौन सा ब्रेटिस अधनियम ने ब्रेटिस सथकार की संसदी प्रणाली के विचार को परस्तुत किया था पर विचार करता है 1793 एक्ट चार्टर एक्ट निया 1813 ठीक है चार्टर एक्ट 1833 चार्टर एक्ट 1813 बिल्कुल अब आप इसका चार्ट एक्ट 1813 होगा ना है आपका टेक्ट 1813 फोगा और ना ही ापका 18 a 1873 होगा इसके राइट एंशर एक्ट ने 58 बिधान परिश्द यानि ब्रेटिस संसदी माडल के अनुसार काम करती थी जो संसदी सरकार के संसदी परणा ली ठीक है इस परकार जो चौथे का एंसर होगा वो चाट एक्ट 1833 ठीक है अगले सब आल पर हम लोग चलते हैं अगला प्रेश्ण हमारा है अगला प्रेश्ण है सब्रेश्ण है किम निर्वनेखित में से किस ब्रेटिस अधिन यम ने भारती सीविल सेवा को खुली प्रत harness परदा के रोप में पैस किया तक चार्टरेक्ट कि भारती सिविल सेवा के सदस्यों के नियुक्ति के लिए खुली प्रतियस पर्धा का योजन किया गया था ठीक है और मैं काले श्रमीत के अध्यक्ष बनाये गये थे जिस पे भारती सिविल सेवकों को खुली प्रतियस पर्धा में पेस किया गया था तो इस प्रकार सब्सक्राइब ऑलास्ट प्राश्ने अगलास प्रस्दा मोरा बंगाल के पहले वंहें अंट्रस्टिंग सवाल है बंगाल क। क्या है बंगाल को सुरों में क्या बनाएगा था मगा धोर मड्रास और अधार मज़ने प्रेशिदेनश्तbung यों और रभांगाल ख arbit पहला सिधा से सवाल ये ऊटता है तीक है यहां ग 중요ना का नाम और कि इससे चीज़ उसका से तुकि मद्रास बंबई प्रेजबन सी यह three ओंक कर दिया गया था तो से में बना को 3 ओंक कर दिया गया था अभी मैंने बताया विए आपको इस परकार वारें हेस्टिंग को बंगाल गवर्नर चानल का स्थम ऑपयोग सही करते थे इही रिजिन है अएकि बंगाल के जो लाड़ वारन हेस्ट्टिंग बहुत समय तक हो कम कर पाय में प्रेहिए कि आगे भी हमें वेत इसकरके रहें अच्छे परश्टा-चींचान उपक्स बिसकर चॉब ले रहें उमीद हैं आप इस टॉपिक को बसंद करोगे और यह जो हमारे चैप्रश्ण हमने 17-17 रेग्लेटिंग एक्ट से दिये हैं आप इस पर अच्छे से पढ़ाई करना और अच्छे से इन पर बर करना और यह चैप हमारे जो प्रश्ण है वह बहुत इंपॉर्टेंट बश्ण जो आपको 17-19 रेग्लेटिंग एक्ट से दिये हैं यह आपको पशन्द आया तो आप इसको लाइक सब्सक्राइब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इसको लाइक कर दें जिससे हमें भी पता चले कि आपको पशन्द आया है और यह पसंद नहीं आता तो आपको अप्शन तो पता ही है क्या करना है और कमेंट भी करें ठीक ना सेयर करना बिलकुल भी ना बोलें ठीक है ठीक है ठीक है धन्यवाद